हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।
जय माँ इंद्राक्षी। इंद्राक्षी धाम में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आइए इस विशेष अंक में हम बात करते हैं Gemini rashi के बारे में। मिथुन राशि के जातक मार्च के महीने में क्या विशेष उपाय करें। और वैसे भी हिंदू सनातन शास्त्र के हिसाब से ये महीना बहुत महत्वपूर्ण है। क्यों? क्योंकि ये साल का अंतिम महीना है, है ना, पंचांग के हिसाब से और अपने हिंदू कैलेंडर के हिसाब से। हम आगे संवत 2078 में प्रवेश करेंगे, इसलिए इस माह के उपाय आप ज़रूर करिएगा। ये उपाय किन किन को करने हैं आप सुन लें। जिन जातकों की जन्म से Gemini मिथुन राशि है वो ये उपाय करें। जिनका मिथुन लगन है वो ये उपाय करें। जिनको पुकारते नाम से जिनकी राशि Gemini मिथुन बनती है वो ये उपाय करें। अब देखो, जब ग्रह परिवर्तित होते हैं तो परिवर्तित होते हुए ग्रहों का प्रभाव व्यक्ति के जीवन के ऊपर आता है, लेकिन ग्रह रोज परिवर्तित नहीं होते हैं, इसलिए हमें राशि के रोज उपाय करने की आवश्यकता नहीं है। यदि हम वीकली कर लेते हैं या महीने के हिसाब से कर लेते हैं, हमारी राशि का दिव्य प्रभाव हमारे ऊपर बना रहता है। क्या विशेष उपाय हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा। आइए उससे पहले हम जानते हैं कि इस महीने कौन-कौन से ग्रह राशि परिवर्तन कर रहे हैं, ताकि आपको पता लगे कि ग्रह कितने परिवर्तन कर रहे हैं और कितने नहीं कर रहे हैं। सूर्य 14 मार्च से मीन राशि में चले जाएंगे। मंगल पूरा महीना वृषभ में ही रहेंगे। बुध जो आपकी राशि के ऑनर हैं, स्वामी हैं, वो 11 मार्च से राशि बदलेंगे, कुंभ में जाएंगे। बृहस्पति कोई परिवर्तन नहीं है, मकर में है, मकर में ही रहेंगे। शनि का भी कोई राशि परिवर्तन नहीं है, मकर में ही रहेंगे। राहु का भी कोई राशि परिवर्तन नहीं है, वृषभ में ही है। केतु का भी कोई राशि परिवर्तन नहीं है, वृश्चिक में ही है। रही बात शुक्र की, शुक्र 17 मार्च से मीन राशि के मीन राशि में जाएंगे और उच्च के हो जाएंगे। तो ये था ग्रहों का राशि परिवर्तन। अब कुछ ऐसी तारीखें भी होती हैं जिन तारीखों में हमें थोड़ा सावधान रहने की आवश्यकता होती है, आप सुन लें।
दो मार्च to nine March, ten March, nineteen, twenty eighth और ट्वेंटी नाइन्थ, इन तारीखों में हम सावधान रहें, किसी से फालतू का वाद विवाद हम लोग ना करें। ये महीना कुछ सिरो पीड़ादायक हो सकता है, यानी कि सिर में आपके पीड़ा हो सकती है, दर्द हो सकता है, अर्ध कपारी की समस्या आपको आ सकती है, कारोबार में थोड़ी सी उलझनें आप महसूस कर सकते हैं और गुप्त शत्रु से सावधान रहें। इस माह जॉब में या किसी व्यापार में या किसी काम में कोई परिवर्तन आ सकता है, स्थानांतरण हो सकता है, कोई स्थान भी चेंज हो सकता है जो लोग जॉब में हैं या किसी ऐसे बिजनेस में हैं। बाकी कहीं ना कहीं ये महीना आपके लिए शुभ रहेगा, आप चिंता ना करें, बस अच्छे से उपाय करें। अब हम उपाय की बात करते हैं। आपकी राशि के जो स्वामी हैं वो हैं बुध। बुध एक बहुत अच्छे ग्रह होते हैं। अगर किसी व्यक्ति के बुध ही अच्छे ना हों तो उसकी वाक कौशलता धरी रह जाती है, वो उसमें निपुण नहीं हो पाता है। और सबसे पहला प्रभाव किसी भी व्यक्ति से जब हम मिलते हैं तो उसकी वाणी का हमारे ऊपर बहुत अच्छा आता है, है ना। आप कितने भी अमीर हैं, आप कितने भी गरीब हैं, उस बात का फ़र्क बाद की बात है, लेकिन आपका ज्ञान कैसा है, आप किसी को कुछ कह रहे हैं या बोल रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं व्यक्ति को समझ में अच्छे से आनी चाहिए। तो आइए अब हम आपको उपाय बताते हैं। बुधवार की सुबह मार्च महीने में तीन बुध आपको ये उपाय करना है। बुधवार की सुबह सुबह नहा धो करके भगवान श्री गणपति के चरणों में बैठ जाएं और आप गणेश चालीसा जरूर पढ़ें। शुभारंभ भगवान गणपति की कृपा से अच्छे से हो, हमारे जीवन में सुख शांति अच्छे से आए, हमारे जीवन के क्लेश विघ्न दूर हों। तो तीन या चार बुधवार हमें गणेश चालीसा मार्च के महीने में जरूर करना है। रोज कर सकते हैं, आपकी इच्छा है। और एक चीज़ और ध्यान रखें, हरे रंग की कोई भी सब्जी, कोई भी वेजिटेबल आप कहीं भी पिंगलवाड़े में, किसी आश्रम में, किसी धर्म क्षेत्र में, कहीं भी हरे रंग की सब्जी, हरे रंग की दाल यथाशक्ति यथा हिम्मत जितना आप देना चाहें आप ज़रूर इस चीज़ को कहीं ना कहीं दीजिएगा। इससे भी आपके जीवन के ऊपर कहीं ना कहीं शुभ प्रभाव अवश्य आएगा। कितनी बार देना है आपको? दो या तीन बुधवार ऐसा अवश्य करना है। अब एक चीज़ हम आपको और बहुत ख़ास बता रहे हैं जो आपके बहुत काम आएगी। बुधवार के दिन किसी भी समय जब भी आपका ऐसा मन होता है कि मेरे पास फुर्सत है, तो कम से कम आप दिन में चलते फिरते उठते बैठते पंद्रह से बीस मिनट बुध का बीजात्मक मंत्र जरूर पढ़ लेना। बुध का बीजात्मक मंत्र हमने हर, हर बार आपको बता देते हैं, इस बार भी आप सुन लें। ओम बुम बुधाय नमः। फिर सुने, ओम बुम बुधाय नमः। ये बुध का बीजात्मक मंत्र होता है। एक मंत्र और होता है, लेकिन इस बार आप ये अकेला बीज लगा करके इस मंत्र को पढ़ें, ओम बुम बुधाय नमः। दिन में किसी भी समय पाँच दस मिनट इस मंत्र को ऐचप अचप करना है, बैठने की आवश्यकता नहीं, क्योंकि ये थोड़ा सा हमें खुलापन इसलिए देना पड़ता है क्योंकि जो लोग जॉब में हैं या जिन लोगों की ऐसी शिफ्ट लगती है कि वो समय नहीं दे पाते हैं, या जो लोग बिल्कुल जिन बहुत लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने घर में मंदिर नहीं बनाया है, तो हर तरह की दुनिया है। तो आप इस मंत्र को अपने ऑफिस में, अपने उद्योग स्थल में, अपने रास्ते में अगर आप जा रहे हैं आ रहे हैं कुछ भी हैं, इस मंत्र को पाँच दस मिनट बुधवार के दिन जरूर पढ़ना आपके लिए शुभता का परिचय होगा। आगे बढ़ें, बुधवार के दिन किसी भी पेड़ का पत्ता तोड़ लें, किसी भी पेड़ का, पीपल छोड़ करके। बुधवार के दिन किसी भी वृक्ष का पत्ता तोड़ें, पीपल छोड़ करके, और उस हरे पत्ते को दिन भर अपनी जेब में रखें। शाम को निकाल दें और शाम को निकाल करके उसे आप कहीं भी कहीं भी डाल सकते हैं, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। दिन भर उसे अपनी जेब में रखें। पत्ता कितना बड़ा हो, अब ये तो हम कहेंगे नहीं कि साहब केले का पत्ता तोड़ लें, तो वो तो आपके थैले में भी नहीं आएगा। तो छोटा सा कोई भी आप हरा पत्ता तोड़ करके अपनी पॉकेट में रखें, महिलाएं अपने पर्स आदि में उसको रखें। अब एक चीज़ इसमें ध्यान रखें कि बुधवार के दिन खास तौर से शुरू के दो बुधवार नॉनवेज यदि आप खाते हैं तो बिल्कुल ना लें, बाकी आपकी अपनी इच्छा है। किसी वजह से मना कर रहे हैं, क्योंकि देखो एक तो 10 मार्च की प्रदोष का व्रत भी रहेगा और ठीक प्रदोष काल से अगले दिन, प्रदोष के व्रत से अगले दिन बृहस्पतिवार की महाशिवरात्रि है। तो आपका तो बुध का दिन बनता है आपकी राशि के हिसाब से, तो बिल्कुल भी दो बुधवार नॉनवेज नहीं लेना है 10 तारीख को। और एक चतुर्थी 17 तारीख की चतुर्थी है, 17 मार्च की भगवान गणपति की चतुर्थी होती है। तो इतना तो आप अपने ऊपर कंट्रोल कर ही सकते हैं और करना भी चाहिए। अब एक लास्ट उपाय और हम आपको बता देते हैं। कम से कम 21 या 31 बार जो मैंने आपको बुध का मंत्र बताया ना, ओम बुम बुधाय नमः, ओम बुम बुधाय नमः, इस मंत्र को 31 या 51 बार या 21 बार किसी कागज़ पर हरी स्याही से लिखें। बुध का रंग कैसा होता है? ग्रीन, हरा। हरी स्याही से 21, 31, 51 या टाइम है तो 108 बार ओम बुम बुधाय लिखें और बाद में इस मंत्र को लिख करके इस पे हरे रंग का डोरा लपेट करके उस सफ़ेद कागज़ की, जैसे सफ़ेद कागज़ कागज़ पे लिखा आपने, और उस पर बाद में उसको पुड़िया सी बना करके हरा धागा उस पर लपेटा और भगवान श्री गणपति के चरणों में रखा है। सिर्फ ये उपाय आपको केवल एक बुधवार करना है।
इतना तो हम कर सकते हैं ना पूरे मार्च में, पूरे मार्च के महीने में। अब देखो हमें कितने बुध मिलते हैं, पांच बुध मिलते हैं मार्च में, इकतीस मार्च का भी बुधवार है, है ना। तो कम से कम हम ये उपाय प्रयास करके केवल एक बुधवार हमें करना है, और जब भगवान श्री गणपति के चरणों में रखें तो यही कहें कि हे विघ्न विनाशक, आपकी कृपा से हमारे जीवन में कोई विघ्न ना आए। बस ये मैंने आपको उपाय बताने थे। आपके घर में यदि बुध यंत्र है, उस बुध यंत्र की भी आप पूजा कर सकते हैं। आपके घर में गणेश यंत्र है, हर बुधवार गणेश यंत्र को भी धूप दीप दे सकते हैं। आपके घर में अंबिका यंत्र है, अंबिका यंत्र को भी धूप दीप दे सकते हैं। और सात मुखी के तीन रुद्राक्ष या सात मुखी के ग्यारह रुद्राक्ष पहनना भी शुभ होता है। एक सौ चौदह मुखी रुद्राक्ष पहनना भी शुभ होता है, यदि आप पहनना चाहें तो पहन सकते हैं। जिन्होंने पन्ना पहना हुआ हो तो पन्ने को, पन्ने की अंगूठी हाथ में लेकर के भी ओम बुम बुधाय नमः बुधवार की सुबह थोड़ी देर पढ़ लें और फिर उस अंगूठी को पहन लिया करें। आपकी जो अंगूठी है, आपका जो रतन है, वो चार्ज भी हो जाता है और वो अच्छा परिणाम आपको देने लगता है। तो उम्मीद करता हूँ आज जो मैंने इसमें इस अंक में कुछ बातें आपको कही हैं, कुछ उपाय कहे हैं, कहीं ना कहीं किसी के लिए लाभान्वित ज़रूर होंगे। और हमने मेष राशि से लेकर के मीन राशि के बारह की बारह राशियों के उपाय मार्च महीने के बताए हैं। आपके घर में हो सकता है किसी और की कोई और राशि हो तो वो अपनी राशि के उपाय सुन करके वो भी कर सकते हैं। इन्हीं शब्दों के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय माँ इंद्राक्षी।
ज़िंदगी के इस प्रवाह में तमाम लोग डिप्रेशन के इस हालात से गुजर रहे हैं। सफलता असफलता अपनी जगह की बात है, लेकिन पता नहीं किन कितने सारे लोगों को इन्होंने डिप्रेशन से उबारा है, नया मोटिवेशन दिया है काम का। इनका जो एक अनुभव था कि एक मेरी बातें इनसे लगातार कभी कभार हो जाया करती हैं। एक दिन मेरी बात हो रही थी, अचानक इन्होंने प्रश्न किया कि क्या आपके यहाँ कौवे आ रहे हैं? मैं बहुत तेज चौंका। करीब चार पाँच दिनों से कौवों का झुंड मेरे घर पे मंडरा रहा था। मैं यही सोचने परेशान था, ये शुभ है अशुभ है, क्या चीज़ है। तो मैं इनसे मैंने प्रश्न किया कि क्या मैंने आपको बताया कि मेरे घर में कौवे आ रहे हैं? कहने नहीं, मुझको दिखाई पड़ रहा है। तो कुछ तो अलौकिक है इनमें। दूसरा क्या है जो इनका उद्देश्य है, जब महाकुंभ में आए थे, मेरी इनसे वार्ता हुई, तो मैंने इनका उद्देश्य जानना चाहा कि किस उद्देश्य के लिए आप काम कर रहे हैं। तो जो उद्देश्य उन्होंने मुझको बताया, मैं मन से इनके उद्देश्य के साथ जुड़ गया। इनके साथ तो जुड़ा था ही, अब इनके उद्देश्य के साथ भी हूँ मैं।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध हस्तरेखा एवं वास्तु विशेषज्ञ प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह दस बजे से शाम छह बजे तक।
हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।